Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और ये जो न्यूज़ है ना, RBI ने 2.11 लाख करोड़ का प्रॉफिट कमा लिया, ये न्यूज़ तो बहुत कॉमन लोगों के लिए न्यूज़ है कि इतना इतना प्रॉफिट हो गया। इसके पीछे का अगर आपको जानना है तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा क्योंकि डिटेल्ड बैलेंस शीट नहीं आया। लेकिन स्टिल मैं आपको बताऊंगा कि RBI के प्रॉफिट में कौन-कौन से आइटम्स होते हैं जिससे RBI प्रॉफिट अर्न करता है। लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्या कहते हैं कि, अ, मतलब अंडर करंट यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ। ये मेरा क्या कह सकते हैं अंदाज़ा है, या कुछ लोग जो है जो थोड़ा सा इकोनॉमिक्स जानते हैं, थोड़ा अंदर का इकोनॉमिक्स जानते हैं RBI का या फाइनेंस का, उनको ये बात समझ में आएगी। और बाकी लोग लगेंगे कि भाई सर आप, आप टीचर हो, आप पढ़ाते रहो, आप पॉलिटिक्स पे क्यों बात करते हैं। भाई ये फिर हमारा डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में आप जो चाहे एक, अ, क्या बोलते हैं उसको सादगी से आप अपना व्यू रख सकते हैं। आप भी कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं आपका क्या व्यू है। तो चलो मैं यहाँ पे बताता हूँ, और जब ये होगा ना बाद में तब आपको पता चलेगा कि मैं क्या कह रहा था, ठीक है। तो अभी यहाँ पे कि अगला Finance Minister कौन होगा, क्योंकि आपको पता है अभी प्रेजेंट जो गवर्नमेंट है उनके पास इतने ऑप्शंस नहीं थे, ठीक है, कि किसी को Finance Minister बनाया जाए। पीयूष गोयल जी काफ़ी अच्छे ऑप्शन थे लेकिन उनको नहीं बनाया। सीए थे, काफ़ी ब्रिलियंट लोग थे, लेकिन निर्मला जी को बनाया है और उन्होंने कैसा संभाला है आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो अभी देखिए यहाँ पे मनमोहन सिंह का पिक्चर इसलिए है, ये कोई, कोई पॉलिटिकल वीडियो नहीं है। ये क्या है, हम इकोनॉमी है, हम इकोनॉमिस्ट है। जब हम आप पढ़ते हैं ना तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए। आपको अगर आप बस एक हम जो बोलते हैं ना, जो जैसे हॉर्स होता है उसके आंखों के दोनों साइड में लगाया होता है, उसको सिर्फ सामने दिखता है, तो वो आप लाइफ में कभी आगे जाओ जाएंगे नहीं। तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए, आपको रिलीजन पता होना चाहिए, आप जिस रिलीजन के हैं उस रिलीजन का पता होना चाहिए, दूसरे रिलीजन है, फिलोसॉफी है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स, केमिस्ट्री। जब आपको सारी चीज़ें लाइफ की पता चलेगी ना, तब आपका जो व्यू है लाइफ की तरफ देखने का वो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे मनमोहन सिंह का पिक्चर इसलिए है क्योंकि वो RBI के गवर्नर रह चुके थे और उसके बाद वो Finance Minister बने, करेक्ट। और ये बहुत मतलब अच्छा, अच्छा है ना ये कि भाई कोई किसी ने RBI का गवर्नर का पोस्ट हैंडल किया है तो वो ऑब्वियस है कि Finance Minister कर सकता है अच्छे से, ठीक है। और मनमोहन सिंह ने काफ़ी अच्छे से किया, आप सबको पता है, बाद में वो प्राइम मिनिस्टर भी बन गए। तो अभी ये सेकंड चांस मिल रहा है। इसके पहले भी हुआ था, इसके पहले, अ, आपको पता है सी डी देशमुख थे, सी डी देशमुख थे कि जो पहले RBI के गवर्नर थे, फिर बाद में वो Finance Minister बने, ठीक है। लेकिन वो उतना ज़्यादा पुराने लोगों को समझ में नहीं आया, इसलिए मैंने उनका पिक्चर नहीं लिया। अभी मनमोहन सिंह का पिक्चर सब लोगों को पता है। तो अभी आगे जाके ये हो सकता है, ऐसा मेरा अंदाज़ा है, ठीक है, मेरा अंदाज़ा है। जैसे मान लीजिए अभी दो हमारे आज के दिन में पॉलिटिकली दो आइडियोलॉजी है, एक बीजेपी लेड है, अगर उनका गवर्नमेंट बनता है तो मुझे लगता है कि डॉक्टर Shaktikanta Das, डॉक्टर नहीं वो Shaktikanta Das जी है, वो Finance Minister बन सकते हैं, ठीक है। आप भी बता सकते हैं कि आपको कोई लगता है तो आप बता सकते हैं कि आप डेमोक्रेसी में हैं, आप अगर ढंग से आपकी बात रखेंगे तो लोग सुनेंगे, ठीक है। या अदरवाइज दूसरा मतलब कांग्रेस लेड गवर्नमेंट आ गया या बाकी कोएलिशन का गवर्नमेंट आ गया, तो डॉक्टर Raghuram Rajan गवर्नर RBI के हमारे गवर्नमेंट के Finance Minister बन सकते हैं, ये मेरा अंदाज़ा है। और अभी दूसरा ये है कि ये जो 2 लाख करोड़ का प्रॉफिट है, इससे मतलब ये पहले से डिसाइडेड था, क्योंकि अगर आपने देखा होगा लास्ट ईयर का बजट में गवर्नमेंट का खुद का देखिए, गवर्नमेंट का अंदाज़ा था कि भाई हमें 1 लाख करोड़ आएगा, और 1 लाख करोड़ भी अमाउंट लोग ज़्यादा बोल रहे थे, क्योंकि last year eighty four, eighty four, eighty five thousand crore के आसपास आया था, तो एक करोड़, एक लाख करोड़ का जो अमाउंट था वो भी थोड़ा ज़्यादा ही दिख रहा था। लेकिन भाई उसको पार करके 2 लाख करोड़, ये तो सब लोग मतलब क्या बोलते हैं, सब लोगों को क्वेश्चन मार्क हो गया कि ऐसे कैसे हो गया। अभी मैं बताऊँ, मैं ना इस पर बहुत, अगर देखो यार ये 2 लाख का करोड़ प्रॉफिट है, इसको, इसके बारे में आपने बहुत सारे वीडियो देखी, वो तो बहुत नॉर्मल काम है, वो बहुत सुपरफिशियल लेवल का पढ़ाई है। और इसका डिटेल में मैं आगे इसके ऊपर ये इसके ऊपर 2-4 वीडियो बनाऊंगा। और मैं अभी सुबह से, सुबह से मैंने कम से कम 15-20 लोगों को मैसेज भेजा है, जिसमें RBI के एक्स डिप्टी गवर्नर्स है, RBI के ईडीज है, सीजीएम्स है, कोई चीफ इकोनॉमिस्ट है, 2-3 लोगों से मेरी बात भी हुई कि सर ये ऐसा कैसे हुआ, क्योंकि आईडीएफसी बैंक है, उनके जो इकोनॉमिस्ट है, चीफ इकोनॉमिस्ट, आप देखिए उनका क्या नॉलेज होगा, उन्होंने बताया था कि 83,000, 84,000 हुआ। आई थिंक यूनियन बैंक के कोई थे, उन्होंने कहा 1 लाख करोड़ होगा, Finance Minister ने कहा 1 लाख करोड़ होगा, लेकिन 2 लाख करोड़ का अमाउंट कहाँ से आया? ठीक है, तो ये देखने के लिए ना अभी हम, अभी हम नहीं बता सकते, क्योंकि हमें डिटेल बैलेंस शीट देखना पड़ेगा। और RBI का बैलेंस शीट जो है ना वो बहुत कम लोग जानते हैं। मतलब RBI में भी आज के दिन में मुझे लगता है मैक्सिमम 2 डिजिट ऑफ लोग होंगे कि जिनको RBI का बैलेंस शीट समझ में आता है, क्योंकि मैंने RBI में काम किया और मैंने लोगों से भी बात किया, उन्होंने बोला अभी RBI का बैलेंस शीट समझना किसी सीधे साधे <laughs> आदमी का काम नहीं है, RBI में भी बहुत कम लोग, गिने चुने लोगों को ये समझ में आता है। ठीक है, तो अभी क्या होता है, कभी भी कोई जो पर्सन होता है, जैसे बैंक का सीएमडी है या किसी कंपनी का सीईओ है, जब वो जाता है ना वो बहुत अच्छा पिक्चर छोड़ के जाता है। जैसे कोई बैंक का चेयरमैन रहेगा तो वो, और कभी-कभी क्या होता है उसमें इंटरनल एडजस्टमेंट भी होते हैं, तो वो कोई फ्रॉड नहीं होता है, लेकिन थोड़ी अकाउंटिंग पॉलिसी कुछ छोटा मोटा उसमें ऊपर नीचे करके वो प्रॉफिट या आ, मतलब अकाउंटिंग प्रिंसिपल ही कहेंगे उसको हम, कोई स्कैम भी ऐसा नहीं मैं नाम दूंगा, तो वो करके ना अच्छा प्रॉफिट करके जाते हैं लोग कि यार देखो मेरे टाइम पे ना बहुत अच्छा हुआ और मैंने एक अच्छी लीगेसी छोड़ के चला गया। और उसके बाद नेक्स्ट ईयर फिर जो आता है फिर उसको <laughs> वो संभालने में उसका काफ़ी मतलब दम निकल जाता है। तो ऐसा कॉर्पोरेट में भी होता है कि अच्छी बैलेंस शीट अच्छा प्रॉफिट देके वो जाते हैं। उसके बाद बैंक्स में भी होता है और RBI में भी होता है कि कोई गवर्नर है जिसका लास्ट टर्म है, अच्छा पिक्चर देके गवर्नमेंट को अच्छा एक प्रॉफिट देके, और ये हमारा ही प्रॉफिट है, ये हमारा ही प्रॉफिट है ना, आप और हम जो है, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का है और गवर्नमेंट हमारी है, ये जो पैसा आएगा अभी डिपेंड है कि ये गवर्नमेंट पैसा इसको कैसा खर्च करेगा, उस पर हमारा भविष्य आगे की कंट्री का डिसाइड होगा, क्योंकि 2 लाख करोड़ बहुत अमाउंट होता है। इस पर अभी प्रोडक्टिव काम पे यूज़ करना है या नॉन प्रोडक्टिव काम पे यूज़ करना है, अभी ये जो आगे का गवर्नमेंट आएगा वो डिसाइड करेगा। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे लगता है कि ये आ, अभी आने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि मुझे भी समझ में, क्योंकि मैं भी RBI का बैलेंस शीट बहुत टाइम से समझने का ट्राई कर रहा हूँ, और आज के डेट में भी होता हूँ मेरा अंडरस्टैंडिंग ना 50-60% के आसपास होगा, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये बहुत डिफिकल्ट है, बहुत मतलब बहुत डिफिकल्ट है। RBI के अंदर भी बहुत कम लोगों को समझ में आता है। तो मुझे ये, ये दो नाम दिख रहे हैं, अगर कांग्रेस लेड या फिर बाकी बीजेपी नॉन बीजेपी का गवर्नमेंट आता है तो Raghuram Rajan बन सकते हैं, और अगर बीजेपी लेड आएगा तो Shaktikanta Das, क्योंकि आपको पता है इन्होंने कोविड के टाइम पे बहुत अच्छा मैनेज किया था, उस टाइम ये फाइनेंस सेक्रेटरी थे और फिर RBI के गवर्नर बन गए, तो उनको इनाम मिल गया। तो अभी भी मुझे लगता है ये जो 2 लाख करोड़ का जो प्रॉफिट है या उसको डिविडेंड कहिए, डिविडेंड ट्रांसफर किया गवर्नमेंट को, इससे सरकार भी यानी कि गवर्नमेंट के जो टॉप पोजीशन पे लोग हैं वो काफ़ी खुश हुए होंगे। और अगर आगे जाके अगर गवर्नमेंट बनता है बीजेपी लेड, तो उसमें मेरा ऐसा अंदाज़ा है, आप बताइए अगर आपके सामने कोई ऐसा दूसरा नाम है कि जो Finance Minister बन सकता है, वो मेरे, मेरे पास तो अभी इनका ही एक नाम का सजेशन दिख रहा है। तो काफ़ी बड़ा मैंने अभी ये इंट्रोडक्शन क्योंकि फर्स्ट स्लाइड है, तो अब हम, अभी हम आगे जाते हैं। तो अभी लोग बोलेंगे कि भैया तो आप तो पॉलिटिकल की बात कर रहे हैं, अभी कुछ काम का पढ़ाई का भी बात कर ले तो, तो बहुत अच्छा होता है, ठीक है, क्योंकि आप कभी भी सारे लोगों को खुश नहीं कर सकते। तो इसलिए क्या है, आप, आपको जो अच्छा लगता है, आपको जो वैलिड लगता है, मॉरल लगता है, उसको आपकी बात करनी चाहिए। तो अभी देखो RBI प्रॉफिट कैसे कमाता है। एक तो फॉरेन एक्सचेंज में बाइंग एंड सेलिंग, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज में बाइंग एंड सेलिंग, इसमें क्या हुआ ना, इसमें देखो, इसमें जो RBI ने जो परचेस किया था डॉलर, वो, वो बहुत कम रेट पे किया था उस टाइम। आप पकड़ लीजिए, एवरेज पकड़ लीजिए सेवेंटी के आसपास पकड़ लीजिए, जिसमें एक, एक एग्जांपल देने के बोल रहा हूँ। और अभी 83 पे है, अगर वो बेच देंगे तो उतना प्रॉफिट हो जाएगा, तो उससे भी काफ़ी सारा प्रॉफिट आया है। उसके बाद रेपो ऑपरेशन है, लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे तो लास्ट ईयर में मार्केट में सरप्लस था, ठीक है, इस बार थोड़ा सा कमी था मार्केट में, लिक्विडिटी की कमी थी, इसलिए बैंक ने काफ़ी पैसा लिया RBI से। और फिर रेपो ऑपरेशन में आपको पता है RBI प्रॉफिट कमाता है। उसके बाद फॉरेन करेंसी एसेट्स, RBI ने जो इन्वेस्ट किया हुआ है फॉरेन करेंसी बॉन्ड्स में, स्पेसिफिकली यूएस ट्रेजरी बॉन्ड्स में, तो वहाँ से आई थिंक 3-4% का रेवेन्यू आया होगा और काफ़ी बिलियंस में आई थिंक 400-500 बिलियन डॉलर का वहाँ पे इन्वेस्टमेंट होगा, वहाँ से पैसा आया। और सीनियोरेज करके, यहाँ पे सीनियोरेज का मतलब क्या है, अगर RBI ने 500 रुपये का नोट प्रिंट किया है तो प्रिंट करने का खर्चा 5 रुपये पकड़ लीजिए और 500 रुपये हो गया तो 495 क्या हो गया, ये प्रॉफिट हो गया। तो इससे भी प्रॉफिट आता है। और बाकी अदर्स में काफ़ी चीज़ें चीज़ें आएगी, जैसे कुछ पेनल्टी है, कोई चार्जेस है, ये सारा, तो ये सारा पकड़ के सब लोगों ने अंदाज़ा लगाया था कि 80,000 टू 1 लाख करोड़ तक प्रॉफिट आएगा, ऐसा सब लोगों ने अंदाज़ा लगाया, Finance Minister भी लगाया, बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट ने लगाया। लेकिन ये 2 लाख करोड़ का अमाउंट कैसे आया, अभी भी मैं बहुत मतलब क्वेश्चन है मुझे। और मैंने कम से कम 20 लोगों को इसके बारे में लिंक्डइन पे इधर उधर मैसेज भेजा है, 2-3 लोगों ने, तो मैं आश्चर्य हो गया कि यार 2-3 लोगों से मैंने बात भी किया, मैं बात नाम नहीं बताऊंगा किनसे मैंने बात किया, और काफ़ी मुझे अच्छा इनपुट्स मिला। और वो सब लोग कह रहे कि जो फाइनेंस वर्ल्ड में जो लोग हैं, जो टॉप लेवल पर इकोनॉमिस्ट होते हैं, वो सब लोग आज के दिन में यही डिस्कस कर रहे हैं कि यार ये ऐसे कैसे हुआ, इसके पीछे क्या है। जब पूरी बैलेंस शीट आएगी तब उसके बारे बाद में उसका डिटेल वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि अभी तो ये ऊपर है ना, हमें आइटम नहीं पता, आइटम नहीं पता। जब बैलेंस शीट आएगी तब हम इसके ऊपर और भी डिस्कस करेंगे। लेकिन ना इसके पीछे का जो अंडर करंट है कि आगे, क्योंकि आपको पता है कि जो Finance Minister होंगे उन पे हमारे कंट्री का भविष्य डिपेंड होगा। और मुझे मतलब दोनों केस में खुशी होगी कि अगर Shaktikanta Das बनते तो भी मुझे खुशी होगी, डॉक्टर Raghuram Rajan बनते तो भी खुशी होगी, क्योंकि वो उन्होंने RBI में काम किया है, काफ़ी अच्छे इकोनॉमिस्ट है। Shaktikanta Das जब आए थे तो मुझे पता है काफ़ी सारे लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया था, भाई ये तो हिस्ट्री बैकग्राउंड के, इनको इनको क्या आता है, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। उन्होंने लाइफ में काफ़ी काफ़ी टाइम उन्होंने फाइनेंस मिनिस्ट्री में फाइनेंस रिलेटेड, इकोनॉमिक रिलेटेड काम किया है। और मैंने कोरा पे उस टाइम पे एक जवाब भी दिया था, लोगों ने पूछा कि भाई ये डिसीजन बहुत लोगों ने बहुत क्रिटिसाइज़ किया था, गवर्नमेंट का मजाक उड़ाया था। मैंने कहा कि नहीं भाई RBI is in safe hands, ठीक है। ये मतलब बहुत भी हाई फाई लेवल के जैसे उर्जित पटेल जी है या फिर डॉक्टर Raghuram Rajan, ऐसे ही इकोनॉमिस्ट नहीं है, लेकिन इनको एडमिनिस्ट्रेशन का, फाइनेंस में, इकोनॉमिक्स में काम करने का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। तो दोनों में से कोई भी बनता है, बाकी नॉर्मल पॉलिटिशियन बनने से मुझे लगता है ये अच्छा होगा। तो आपको क्या लगता है आप मुझे बताइए। और ये जो चीज़ है ना, इसको आप पॉलिटिक्स छोड़ के सोचिए, अदरवाइज देखो मैं तो आप कितने भी कुछ कहो, ट्रोलिंग करो, वो मुझे नहीं, लेकिन फिर मुझे आप पे ही तरस आएगा कि यार ये क्या है, मतलब आप जॉब चाहना पाना चाहते हो और आप इतने अगर नैरो व्यू से देखेंगे जो बहुत कॉमन लोग देखते हैं, तो फिर आप आगे लाइफ में कैसे बढ़ेंगे। तो इसमें आपको ना ओवरऑल व्यू देखना पड़ेगा, दोनों साइड का सुनना है, भले आपकी आइडियोलॉजी ए है या बी है या सी है, आपको दोनों को आगे को सुनना पड़ेगा कि भाई बी वाले क्या कह रहे हैं, सी वाले क्या कह रहे हैं, तो आपका लाइफ का जो व्यू है वो आगे अच्छा होगा और लाइफ में काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज मिलेगी और लाइफ में आप आगे बढ़ पाएंगे। तो ये मैंने दोनों यहाँ पे थोड़ा सा मैंने आगे आगे फ्यूचर में क्या हो सकता है ये मेरा अंदाज़ा बताया है। और ये जो चीज़ है ना, अभी इसके नंबर्स हमें हमारे पास अवेलेबल नहीं है, नंबर्स अवेलेबल नहीं, लेकिन जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, अगर आपको कोई पूछता है कि RBI प्रॉफिट कैसे कमाता है तो इससे कमाता है, ये आपको अंदाज़ा आना चाहिए। और इसके लिए मैंने फॉर्मर RBI के डिप्टी गवर्नर, ईडी, सीजीएम से बात किया, इकोनॉमिस्ट से भी मैंने ईमेल किया है, आ, उनको लिंक्डइन पे भेजा है, दो तीन लोगों से मेरी बात भी हुई है। और अभी देखते हैं आगे जब पूरा बैलेंस शीट आएगा। और आज के डेट में अगर आप सिर्फ ये नंबर डिस्कस करें भाई RBI ने कितना प्रॉफिट किया, तो आपको कुछ भी एडवांटेज नहीं मिलेगा, क्योंकि ये नंबर भी पूरी दुनिया को पता चल गया। इसके पीछे क्या क्या हो रहा है ये जब आपको पता चलेगा कि भाई RBI की बैलेंस शीट कैसे होती है, प्रॉफिट कैसे कमाते हैं। और अगर आप देखेंगे, जैसे मानो मुझे बताओ, अगर रुपी डिप्रिशिएट होता है, रुपी डिप्रिशिएट होता है तो कंट्री का तो लॉस है, लेकिन उस टाइम पे RBI प्रॉफिट कमाएगा। <laughs> RBI ने परचेज किया था सेवेंटी पे और अगर एटी थ्री पे बेचेंगे तो प्रॉफिट हुआ। और मुझे मुझे याद है एक RBI के एक्स एडवाइज़र मैडम हैं, उन्होंने तो लिखा है कि RBI का प्रॉफिट इसका मतलब है गवर्नमेंट का बैड फिस्कल मैनेजमेंट। एक्चुअली मैंने उनको क्वेश्चन पूछा कि ma'am why you are saying like this, I am not able to understand fully, तो आप मुझे एक्सप्लेन कीजिए। तो ये जो है ना, आपको थोड़ा ऊपर लेवल पे जाके देखना पड़ेगा, अदरवाइज आप बहुत छोटे एनवायरनमेंट पे चलेंगे ना तो फिर आ, मतलब आप लाइफ में बहुत ज़्यादा आगे नहीं जा पाएंगे। आगे जा, जा पाएंगे, जैसे क्लर्क बन जाएंगे, पीओ बन जाएंगे, भले आप RBI के are grade B के ऑफिसर भी बन जाएंगे, लेकिन उससे भी आपको जाना है आगे, आपको और कुछ करना है लाइफ में, तो आपको सारा ओपनली यहाँ पे देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मेरा व्यू है और इसके ऊपर, इसके ऊपर मैं और दो तीन वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत कम लोग इस पर जानते हैं, बहुत कम लोग इस पर बात भी करते हैं। लोग बहुत सुपरफिशियल लेवल पे, आपने देखा होगा यूट्यूब पे अब तक हज़ारों वीडियो आए होंगे कि RBI ने इतना प्रॉफिट कमाया, अरे वो क्या न्यूज़ है क्या यार, ये पिछले साल इतना था, इस साल ये हो गया, ये तो दसवीं का बच्चा भी देख पाएगा, लेकिन उसके पीछे क्या हुआ है, इकोनॉमी कैसे चलती है, ये अच्छा है ये बुरा है, गवर्नमेंट का इसको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो ये सारा जो है अंडरस्टैंड ब्रेनस्टॉर्मिंग यहाँ पे करना चाहिए। तो मैंने जस्ट आपको एक फूड फॉर थॉट दिया है यहाँ पर, आप इस पर सोचिए और आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.